आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं बीए बीएससी बीकॉम के थर्ड सेमेस्टर में जो co-curricular यानी कि अनिवार्य प्रश्न पत्र की परीक्षा होती है, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं human value and environment studies और हिंदी में बोलते हैं मानव मूल्य और पर्यावरण अध्ययन। तो आज की इस वीडियो में इसी से जुड़े सारे के सारे क्वेश्चन एंड आंसर होने वाले हैं और आज की इस वीडियो में आप लोगों को 600 क्वेश्चन एंड आंसर आपको बताने वाला हूं विथ पीडीएफ। कोई भी आपको ऐसा यूट्यूब पर माइक लाल है ही नहीं जो आपको 600 की क्वेश्चन आंसर पीडीएफ दे। और मैं अपने जिम्मेदारी के साथ और मैंने हार्ड वर्क करके आप सभी के लिए तैयार किए 600 क्वेश्चन आंसर की पीडीएफ, हालांकि इससे ज़्यादा भी है, ठीक है, लेकिन आपको हम वो सारी देंगे। लेकिन इसके लिए आपको वीडियो को पूरा देखना होगा। पहले जान लीजिए कि कौन-कौन से दिशा निर्देश को आपको फॉलो करना है, कौन-कौन से परीक्षा में प्रश्न आने की ज़्यादा उम्मीद है। तो चलिए महासंग्राम वीडियो को शुरू करते हैं, ठीक है। तो चलिए आते हैं मेन मुद्दे पे। मेरा मन है कि एक मोटिवेशनल थॉट बोला जाए, तो सुनिए। रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास समंदर भी आएगा, थक कर ना बैठे मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मज़ा भी आएगा। तो आज की इस वीडियो का पहला प्रश्न है कि भैया भारत में सबसे सामान्य भ्रष्टाचार का स्वरूप बताइए। यानी जो अपना देश है, जो इंडिया है, हर कोने कोने पर, चाहे वो आपका गांव हो, चाहे शहर हो, चाहे आपका तहसील हो, चाहे रोड हो, चाहे जो भी हो, हर जगह भ्रष्टाचार है। और वही क्वेश्चन कह रहा है कि भ्रष्टाचार का सामान्य स्वरूप कौन सा है इन ऑप्शनों में से। सामान्य स्वरूप की बात हो रही है तो आप लोग यहाँ पर सिलेक्ट क्या करेंगे। पहला ऑप्शन रिश्वत है, दूसरा भाई भतीजावाद है, तीसरा कमीशन खोरी है और लास्ट ऑप्शन है उपयुक्त में से सभी, ठीक है। अगर यहाँ पर बात होती, ध्यान से सुनेंगे, सबसे सामान्य भ्रष्टाचार के स्वरूप का बता रहे हैं, सबसे की बात हो रही है, ठीक है। तो यहाँ पर भैया रिश्वत भी चलता है, कमीशन खोरी भी चलता है, ठीक है। हर चीज़ में बात बात में रिश्वत है, हर चीज़ में हर काम के पीछे कमीशन खोरी है। तो आपको इसका सही उत्तर लिखना है भैया, ठीक है। मेरे अनुसार उपयुक्त में से सभी, लेकिन भाई भतीजावाद भी, भाई मतलब कि भाई भतीजावाद करके बहुत सारे पैसे लोग हड़प लेते हैं, ठीक है। तो ये भी एक बहुत बड़ा पॉपुलर कारण है। तो इसलिए सही उत्तर आप अगर कहीं देखेंगे तो शायद आपको कमीशन खोरी लिखेगा, ठीक है। आपको मिलेगा कमीशन खोरी की सही उत्तर कमीशन खोरी होगा, लेकिन भैया रिश्वत भी तो भ्रष्टाचार के अंतर्गत आता है, तो इसलिए इसको हम उपयुक्त में से सभी सिलेक्ट करेंगे मेरे अनुसार। बाकी जहां तक मुझे जानकारी इंटरनेट पे आप सर्च करेंगे तो ये शायद ये आएगा, लेकिन हम उपयुक्त में से सभी सिलेक्ट करेंगे क्योंकि भैया रिश्वत भी तो है, ओके। और अगला प्रश्न है कि श्रम यानी कि जो मेहनत करते हैं, ठीक है, मजदूरी करते हैं, श्रम का मूल्य कम रहने से क्या लाभ है। मतलब कि मान लीजिए कि कोई इंसान दिहाड़ी करता है, एग्जाम्पल के रूप में किसी के घर बन रहा तो उसमें वो मजदूरी करने जाता है, ठीक है, तो उसको जो पैसे मिलते हैं उस मूल्य, ठीक है, को मान लीजिए 200 पे जाता तो उसको 150 कर दें तो उससे क्या लाभ है। तो चलिए यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन हैं, जानते हैं कौन सा सही उत्तर होगा। भैया उपभोक्ता वस्तुओं का सस्ता उत्पादन कर पाता है, दूसरे देशों में उसका उत्पाद प्रवेश पाता है और आर्थिक संकट नहीं होता है। तो इसमें आपको सही उत्तर सिलेक्ट करना, ध्यान से सुनेंगे। श्रम का मूल्य कम रहने से बहुत सारे लाभ हैं, इसलिए सही उत्तर इसका उपयुक्त में से सभी होगा, क्योंकि ये सारे लाभ हैं। अब हमने आपको बेसिक एग्जांपल दिया था, लेकिन अब हार्ड एग्जांपल समझिए। बहुत सारी बड़ी बड़ी फैक्ट्रियां हैं जिसके जो सीईओ हैं, जिसके मैनेजर हैं उस कंपनी के, फैक्ट्री के, वो क्या करते हैं, बहुत ज़्यादा पैसा चार्ज करते हैं, ठीक है। तो उनको हिसाब से एक जितना सिस्टमेटिक वे होता उस तरीके से उनको सैलरी दी जाए या फिर उस चीज़ के लिए उनको उतना पैसा दिया जाए, तब ये सारी चीज़ें मैनेजमेंट हो पाएंगी, ठीक है। आर्थिक संकट नहीं होता है अगर ये सब चीज़ें, ठीक है, मैनेज रहेंगी, ठीक है, अगर किसी श्रम का मूल्य कम रहेगा तो, ठीक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भैया बेड़ियों में जकड़े, ध्यान सुनेंगे, बेड़िया लिखा है, बेड़ियों में जकड़े हुए तथा पुलिस की तीखी नज़र के साए में कौन सा, आ, ठीक है, काम पनपनत, ठीक है, पन पता है, मतलब कि फिर से क्वेश्चन पढ़ते हैं कि बेड़िया, ठीक है, यानी कि जिसको जंजीरें बोलते हैं, ठीक है, उसमें जकड़े हुए तथा पुलिस की तीखी नज़र के साए में कौन कम पनपता, मतलब कौन सबसे ज़्यादा कम, मतलब कि डेवलपमेंट कर पाता है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन मेरे को समझ में नहीं आया, ना इसमें दिए गए ऑप्शन समझ में आ रहे हैं। I don't know क्यों ये क्वेश्चन है, क्योंकि भाई ये क्वेश्चन लिए गए हैं, ठीक है, मैंने खुद नहीं बनाया, ये सारे पिछले सालों में कई बार रिपीटेड हैं और मोस्ट इंपॉर्टेंट इसलिए शामिल किया। ये क्वेश्चन मेरे को समझ में नहीं आया, इसलिए इस क्वेश्चन को हम इग्नोर करेंगे, ठीक है। जब हमें खुद नहीं समझ में आ रहा तो हम आपको क्या एक्सप्लेन करें, तो इसलिए क्वेश्चन समझिए, आप लोग खुद ही समझिए इसका क्या था। ये क्वेश्चन का मतलब ही समझ में नहीं आ रहा है कि भैया तीखी नज़र के सामने कौन सा कम पन पड़ता है। भैया शोध, शोध यानी कि जो एक्सपेरिमेंट होते हैं, जो कोई रिसर्च होते हैं, ठीक है, तो बहुत हद तक जाते हैं, व्यापार भी बहुत हद तक, हद तक जाते हैं, ठीक है, और अध्ययन भी हद तक जाते हैं, तो इसमें कम कौन पन पता है, यानी कि इसमें, ठीक है, उपयुक्त में से सभी, क्या उपयुक्त में से सभी कम, कम पनपते हैं, ये सब बहुत ज़्यादा पनपते हैं, ठीक है। यहाँ पर होना चाहिए कि सबसे ज़्यादा कौन पनपते हैं, तो यहाँ पर सही उत्तर आएगा ये सभी, ठीक है। अगला प्रश्न है भैया कि आजकल मीडिया, यानी कि जो आप लोग देखते हैं न्यूज़पेपर वाले, ठीक है, या फिर सोशल मीडिया जितने भी बहुत सारे टीवी शो में आते हैं, टीवी में आप लोग न्यूज़ सुनते हैं, ठीक है, आजकल मीडिया में किस प्रकार के लेखों यानी कि जो लेख लिखे जाते हैं, जो आपको वीडियो के माध्यम से न्यूज़ पढ़ देखते हैं और अखबार में पढ़ते हैं, ठीक है, लेखों एवं संवादों को स्थान दिया जा रहा है, तो ध्यान रखेंगे अर्थहीन भी दिया जा रहा है, दिशाविहीन दिया जा रहा है, ठीक है। कौन कौन से स्थान दिए जा रहे हैं, अर्थहीन, दिशाहीन और अनगर्ल, ठीक है, ये सभी स्थान दिए जा रहे हैं, इसलिए सही उत्तर इसका हो जाएगा उपयुक्त में से सभी या फिर इनमें से सभी, ठीक है। और वीडियो के लास्ट में आपको मैं आपको बहुत ही शॉर्टकट और बहुत ही अच्छा तरीका भी बताने वाला हूँ परीक्षा में पास होने का। उसको अगर अपना के आप परीक्षा देने जाएंगे तो आपको परीक्षा में फेल तो आप गारंटी होंगे ही नहीं, ठीक है। अगर आपने कुछ भी नहीं तैयारी की, सिर्फ और सिर्फ ये वीडियो देख रहे हैं या फिर कुछ और थोड़ी बहुत तैयारी की है, तब भी आपको हम हंड्रेड परसेंट आपको हम परीक्षा में पास तो करा ही देंगे, लेकिन वो ट्रिक्स और टिप्स है उसको फॉलो करेंगे तभी आपको सफलता मिलेगी, तो वो भी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। ध्यान से वीडियो देखते रहिए।
अगला प्रश्न है कि देश की पूंजी का रिसाव कब होता है, ठीक है। तो यहाँ पर कई सामने कई सारे ऑप्शन दिए गए हैं। क्वेश्चन कह रहा है कि देश की पूंजी का रिसाव कब होता है, तो यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन दिए गए जो सही उसको आपको बताना है। तो आपकी जानकारी के लिए बता दें, देश की पूंजी जो होती है उसका जो सबसे ज़्यादा या फिर कब रिसाव होता है, जब देश में भ्रष्टाचार होने लगता है हर कोने कोने पर, ठीक है। तो भ्रष्टाचार हर जगह है और ये कंटिन्यू रहेगा, इसको कोई रोक नहीं सकता, ना रोक पाया ना रोक पाएगा, ठीक है, कितना भी कोई भी सरकार कंट्रोल करे, ठीक है। तो ये जो है ये बहुत ही बड़ा और बहुत ही पॉपुलर कारण है, भ्रष्टाचार के कारण पूंजी का रिसाव होता है, ठीक है। सही उत्तर आ नंबर। अगला कि संबंध के लिए महत्वपूर्ण विभिन्न मूल्य हैं, इनमें से शामिल, यानी कि संबंध के लिए महत्वपूर्ण विभिन्न मूल्य हैं जिनमें क्या शामिल है, तो ध्यान से सुनेंगे, इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा, ठीक है, सत्यनिष्ठा तथा चरित्र। मतलब कि आप आपके कोई भाई संबंध का मतलब ये होगा आपके परिवार में, फैमिली में, रिलेशन में, ठीक है, ठीक है, ये विभिन्न मूल्य होते हैं जब इसमें भाई सत्यता शामिल है कि भाई आप अपने रिलेशन में या फिर अपने पेरेंट्स में या फिर अपने पेरेंट्स जो होते हैं, आपकी फैमिली होती है, उसमें आप लोग क्या करते हैं, आपके फैमिली में आपके रिश्तेदार में क्या देखी जाती है भैया, सत्यता कि हाँ भैया वो हमारे रिश्तेदार तो हमसे सही से बोलेंगे, और उसका चरित्र देखा जाता है कि भैया चरित्रवान है या फिर चरित्रहीन है, करेक्टर कैसा है उसका, कहीं गाली देता है या फिर किसी के साथ रिस्पेक्ट से बात नहीं करता है। तो ये सारी चीज़ें होती हैं, ये सभी शामिल होनी चाहिए एक संबंध के लिए। विभिन्न जो मूल्य हैं वो सत्य होना चाहिए और चरित्रवान होना चाहिए, चरित्र देखा जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि एक फर्म या फिर एक, एक कोई कंपनी है, ठीक है, एक फर्म के प्रबंधन द्वारा उसके डॉट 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 वातावरण पर निश्चित प्रभाव के रूप में मूल्य प्रणाली का पालन किया जाता है, किसका? तो सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ, आंतरिक वातावरण का निश्चित प्रभाव के रूप में मूल्य प्रणाली का पालन किया जाता है, सही उत्तर आ हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि उदारवादी नागरिकों का निर्माण करने के लिए बच्चों में किस मूल्य का विकास किया जाना चाहिए, ठीक, उदारवादी इंसान बनने के लिए, उदारवादी नागरिक बन के बनने के लिए बच्चों के लिए किस चीज़ की जरूरत होती है इन ऑप्शनों में से, तो ध्यान रखेंगे, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है। सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा, सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दा। अब दा क्यों होगा, क्योंकि भाई बच्चे के अंदर देश प्रेम और भ्रात भाव भी होना चाहिए देश के प्रति, ठीक है, देशभक्ति और मनुष्य के प्रति सद्भावना होनी चाहिए, माता पिता व अध्यापकों के प्रति सम्मान होना चाहिए, ठीक है। ये सब कुछ मेन मूल्य हैं जो इस बच्चे के अंदर विकास इन सभी का होना चाहिए कि भैया देश से प्रेम करे, देश के हित में काम करे, अपने पेरेंट्स का कहना मान ले, अपने अध्यापक का सम्मान करे, रिस्पेक्ट करे, तो ये सभी मूल्य होने चाहिए। इसलिए सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर दा, उपयुक्त में से सभी। अगला है कि किसी निर्णय को जब कोई शासकीय अधिकारी धन पर अथवा अन्य किसी लालच के कारण करता है तो वह क्या कहलाता है। तो सिंपल से आप लोग उत्तर भी जानते हैं, उसको भ्रष्टाचार कहेंगे। कोई काम आप कराने गए, तहसील गए, ब्लॉक गए, या फिर किसी मंत्री के पास गए, किसी विधायक के पास गए, ठीक है, या फिर कहीं पर अपना कागज़ बनवाने गए, तो वहाँ पर क्या होता है, लोग आपसे शासकीय अधिकारी, देखिए शासकीय अधिकारी का मतलब ये होगा जो शासन मतलब गवर्नमेंट एम्प्लॉय हो, ठीक है। एग्जाम्पल के रूप में मान लीजिए कि जहाँ पर एग्जाम्पल के रूप में हम आपको बता दे रहे हैं, ध्यान से सुनेंगे। निवास प्रमाण पत्र आप सभी बनवाए होंगे, आय प्रमाण पत्र, निवास प्रमाण पत्र तो जानते ही होंगे, ठीक है। जाति निवास प्रमाण पत्र, निवास, ठीक है, जाति आय निवास प्रमाण पत्र। तो मान लीजिए कि आप के पास समय नहीं था, ठीक है, आपने कोई दुकान से जनसेवा केंद्र से अप्लाई करा दिया, ठीक है, फॉर्म। उसके बाद आपको वो चाहिए विद इन टू डेज या फिर थ्री डेज में, यानी कि दो ही तीन दिन में चाहिए। और एवरेज जो होता है वो आज़ाद निवास आने का एक हफ्ते से पंद्रह दिन के भीतर आता है, और आपको अर्जेंट में दो ही तीन दिन के अंदर चाहिए, ठीक है। और आपकी स्कॉलरशिप की मान लीजिए एग्जांपल की स्कॉलरशिप ले लेते हैं, उसकी लास्ट डेट लगी है, ठीक है, दो दिन ही है, ठीक है, और आपने आय जात निवास तीन दिन पहले भराया, तो आपको दो ही दिन के भीतर चाहिए। तो आप क्या करेंगे, यहाँ से फॉर्म तो भर जाएगा, लेकिन आप कहाँ जाएंगे, जहाँ पर आपके लेखपाल और सेक्रेटरी रहेंगे, तो वहाँ पर आप उनसे बोलेंगे कि सर रिपोर्ट लगा दीजिए ताकि हमारा जल्दी से बन जाए, ठीक है। लेकिन वहाँ पर क्या होगा, आपसे मांगेंगे पैसे कि भैया पैसे दीजिए तभी आपका जल्दी हो पाएगा, वरना एक हफ्ते पंद्रह दिन में ही बनेगा, ठीक है। तो वहाँ पर क्या होगा, वहाँ पर जो लेखपाल और सेक्रेटरी होते हैं वो क्या होते हैं, एक तरीके से शासकीय अधिकारी होते हैं, शासन के अंतर्गत, ठीक है, गवर्नमेंट एम्प्लॉय होते हैं, वो आपसे पैसे चार्ज करेंगे, ठीक है, धन, ठीक है। तो इस वजह से ये क्या कहलाएगा, भ्रष्टाचार, यानी कि अधिकारी धन अथवा अन्य किसी लालच के कारण, ठीक है, करता है तो उसको हम क्या कहेंगे, उसको हम भ्रष्टाचार कहेंगे, ठीक है, कि भ्रष्टाचार कर रहा है। अगला प्रश्न है कि भारत सरकार ने भ्रष्टाचार उन्मूलन के लिए कौन सा कानून बनाया। अगर कोई भ्रष्टाचार आपके साथ कर रहा है तो संविधान में भी इसके बारे में बताया गया और भारत सरकार ने भी इसके लिए कानून बनाया है। तो चलिए जान लेते हैं आज, अगर आपको नहीं मालूम है, अगर आपके साथ कोई भ्रष्टाचार कर रहा है, ठीक है, तो उसके लिए कानून का जो नियम बनाया गया है, ध्यान से सुनेंगे, वो है भ्रष्टाचार विरोधी अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठासी बनाया गया है। सिटीजन चार, ठीक है, चार्टर सूचना का अधिकार अधिनियम दो हज़ार पाँच भी बनाया गया, कमीशन ऑफ इंक्वायरी एक्ट, ये तीनों बनाए गए हैं। तो ध्यान रखेंगे, ये आप लोग एक्शन ले सकते हैं अगर आपके साथ भ्रष्टाचार हो रहा है तो, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भैया कौन आदर्शवादी तथा स्वप्न देखने वाले होते हैं, ठीक है। तो भैया सिंपल सी बात है, किशोर और नौ नवयुवक ये दोनों होते हैं जिनको भाई स्वप्न आते हैं। आप सभी को मालूम है कि भारत में चर्चा और आंदोलन का एक प्रमुख विषय कौन सा रहा है, ठीक है। तो सिंपल सा इसका उत्तर लिखेंगे, वो रहा भ्रष्टाचार, ठीक है। भ्रष्टाचार के कारण ही आंदोलन होते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है कि यह किसने कहा था कि सिंहासन और व्यापार के बीच संबंध भारत में जितना दूषित, भ्रष्ट और बेईमान हो गया है उतना दुनिया के इतिहास में कहीं नहीं हुआ है। तो ये जो कहा गया है, ये पंक्ति जो कही गई है वो कही गई है डॉक्टर लोहिया के द्वारा। तो लोहिया का मतलब आप लोग समझ रहे हैं, डॉक्टर राम मनोहर लोहिया, ठीक है, इनके द्वारा कहा गया है।
अगला प्रश्न है कि भ्रष्टाचार को किस पर विपरीत प्रभाव पड़ता है? तो सिंपल सा बात है भैया, व्यक्ति पर भी पड़ेगा और जो हमारी देश की अर्थव्यवस्था है उस पर भी पड़ेगा, ठीक है। तो इसलिए सही उत्तर इसका हो जाएगा सा नंबर, ठीक है। अगला प्रश्न है कि युवाओं के समक्ष उनके लक्ष्य प्राप्त के मार्ग में बाधा कौन डालते हैं, ठीक है। तो जो बाधा डालते हैं वो है घर या अध्ययन स्थल का असहज वातावरण, जहाँ पर मान लीजिए आप पढ़ने बैठे हैं तो वहाँ पर आवाज़ बहुत सारी आ रही है, ठीक है, और आपको डिस्टर्बेंस हो रही है, ठीक है, और आप पढ़ नहीं पा रहे हैं। और दूसरा है कि मानसिक एकाग्रता की कमी, आप लोग कुछ पढ़ने बैठते हैं या फिर कुछ अध्ययन करने बैठते हैं तो आपका माइंड आप उस पर नहीं फोकस रहता, आपके बुक पे या फिर जो आप पढ़ाई कर रहे हैं अलग जा रहा है इधर उधर, ठीक है। दूसरा है दिशाहीनता, गंदे चुंगल में फंसना, यानी कि गलत वातावरण में फंसना, फिर गलत लोगों के संपर्क में आना, ठीक है। तो इसलिए सही उत्तर इसका हो जाएगा उपयुक्त में से सभी, ठीक है। ध्यान रखेंगे, हम आपको एकदम बेसिक से बता रहे हैं ताकि आपके दिमाग में पूरी तरह बैठ जाए, ठीक है, ध्यान रखेंगे, ठीक है। अगला है कि सोशल नेटवर्किंग किस पर केंद्रित है। सोशल नेटवर्किंग जो आप लोग आज इंस्टाग्राम, फेसबुक, व्हाट्सएप, यूट्यूब ये सब जो चलाते हैं एक प्रकार का सोशल नेटवर्किंग ही है, ठीक है। तो सोशल नेटवर्किंग किस पर फोकस करता है या फिर किस पर केंद्रित करता है? तो ये भाई सामाजिक नेटवर्किंग पर भी करता है, सामाजिक संबंधों को बनाने के लिए भी करता है, सामाजिक संबंधों को परिलक्षित करने के लिए बताइए। कुल मिला के सोशल नेटवर्किंग से लाभ भी हैं और बहुत सारे हानि हैं। अलग-अलग क्षेत्र में जैसे आप यूज करेंगे वही हिसाब से आपके लाभ हैं, जिस हिसाब से आप लोग गलत यूज करेंगे तो भैया गलत आपके लिए। सिंपल सा इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा, कमेंट में बताइए, अगर आपको मालूम तो ज़रूर अपनी राय दिया करिए, ठीक है। सही उत्तर हो जाएगा द नंबर, उपयुक्त में से सभी। अगला प्रश्न कह रहा है कि सामाजिक नेटवर्किंग साइटों द्वारा किसका आदान प्रदान किया जाता है। तो भैया सिंपल सी बात है, कोई व्यक्ति की इंटरेस्ट है तो वो भाई मैसेज कर देता है कि भाई आपका कोई मान लीजिए कि फैमिली वाला लखनऊ गया है और दिल्ली से आप बता दिए कि भैया वहाँ की फेमस जो चीज़ है वो मान लीजिए कि मिठाई है वो लेते आइएगा, ठीक है। तो फ़ोन कर दिया तो क्या हो गया, आपके इंटरेस्ट की चीज़ सोशल नेटवर्किंग के माध्यम से, व्हाट्सएप के माध्यम से आपने मैसेज कर दिया तो वो लेकर आपके दिल्ली जब आएगा लखनऊ से तो वो लेते आएगा। तो क्या हो गया, आपके इंटरेस्ट की चीज़ें आपको मिल गई। गतिविधियों, घटनाओं, कोई घटना हुई, आप दिल्ली में बैठे हैं और आप लखनऊ की घटनाओं को आसानी से मोबाइल पे किसी माध्यम से देख रहे हैं कि भैया वहाँ क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, ठीक है, न्यूज़ हो रहा है या फिर वहाँ पर कोई फंक्शन है, ठीक है, आप दिल्ली में हैं, ठीक है, और आप अचानक लखनऊ में कोई फंक्शन है और दिल्ली में बैठे हैं, वहाँ से वीडियो कॉल करके दिखा दिया, तो भैया क्या हो गया, घटना जो हो रही है, या फिर कोई घटना का मतलब यही नहीं कि कोई एक्सीडेंट ही हो गया, ठीक है, कोई भी हो चीज़ चीज़ हो सकती है, कोई भी घटना। उसके बाद विचारों एवं इच्छाओं की व्यक्त भी इस पर की जा सकती है, तो इसलिए सही उत्तर इसका हो जाएगा उपयुक्त में से सभी या फिर इनमें से सभी। अगला है क्वेश्चन की सामाजिक नेटवर्किंग की लोकप्रिय प्रणाली कौन सी है। तो भैया आपकी जानकारी के लिए बता दें, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है भैया। सामाजिक नेटवर्किंग की लोकप्रिय प्रणाली फेसबुक भी है, आप लोग जानते हैं, व्हाट्सअप भी है, ठीक है, विचारों में इच्छाएं भी हैं, इसलिए सही उत्तर उपयुक्त में से सभी हो जाएगा। ओके, अगला प्रश्न है कि सामाजिक नेटवर्किंग की स्थापना की अवधारणा क्या थी, यानी कि जो सामाजिक नेटवर्किंग की स्थापना की अवधारणा है वो क्या है इन ऑप्शनों में से। तो वो भैया किताबें संगीत है, मृतत्व, ठीक है, ठीक है, मृतत्व भी है, और गैर लाभ वाले व्यवसाय भी हैं, इसलिए इसका सही उत्तर हो जाएगा भैया उपरोक्त में से सभी या फिर इनमें से सभी। अगला प्रश्न है कि डब्लू डब्लू इसको बोलते हैं, देखिए डब्लू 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 ये हर वेबसाइट के शुरुआत में लगा होता है, आपने देखा होगा कोई सरकारी रिजल्ट या फिर कोई भी वेबसाइट ओपन करते हैं, आप अपनी यूनिवर्सिटी की वेबसाइट भी ओपन करते हैं तो W W, doctor Ram Manohar Lohia या फिर avadh university या फिर आपने देखा होगा कि, ठीक है, रोहिलखंड यूनिवर्सिटी या फिर कोई भी यूनिवर्सिटी का नाम लिखा होता है, ठीक है, सबसे आगे। तो उसका प्रारंभिक ऑनलाइन समुदाय कौन सा है इन ऑप्शनों में से? तो ध्यान से सुनेंगे, इसका जो प्रारंभिक ऑनलाइन समुदाय है वो है ये तीनों हैं, ठीक है, आ बा सा तीनों, इसलिए सही उत्तर दा नंबर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि डॉट डॉट के दशक के अंत तक प्रयोगकर्ता की प्रोफाइल सामाजिक नेटवर्किंग साइटों की केंद्रित विशिष्टता जो होती है वो हो गई थी, किस सन में हो गई थी? तो वो हो गई थी सन 1990 में, याद रखना बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। अगला कि अधिकांश सामाजिक नेटवर्किंग सेवाएं किस पर आधारित हैं? तो सिंपल सा उत्तर लिखेंगे भैया, नाम पर भी हैं, वेब पर भी हैं, अफ्तर भी हैं, इसलिए सही उत्तर आप लोग को कमेंट में बताना। चलिए बताइए जिन छात्रों को मालूम है। चलिए तो आपकी जानकारी के लिए बता दें, अधिकांश सामाजिक नेटवर्किंग जो सेवाएं हैं वो सब वेब पे यानी कि इंटरनेट पर आधारित हैं। वेब का मतलब ये हुआ कि जो आप लोग गूगल पे सर्च करें, वेब मतलब कि जहाँ पर आप लोग कुछ सर्च करें, कुछ भी देखें, कहीं पर भी बैठ कर देख लें, ठीक है, तो सारी चीज़ें वहाँ पर सुविधाएं उपलब्ध हैं वेब पर, मतलब कि इंटरनेट पे, ठीक है, गूगल पे। अगला है कि नेटवर्किंग साइट के आधार पर लगभग कितने प्रतिशत प्रयोगकर्ता साइबर धमकी प्राप्त होने की, होने को स्वीकारते हैं? यानी कि मान लीजिए कि इंटरनेट पे आपने फेसबुक चला रहे हैं, ठीक है, तो फेसबुक पे अचानक से आपके पास एक वीडियो लिंक आ गई, ठीक है, या फिर कोई वीडियो चल रही है, तो अचानक से आप उसमें कुछ ऐसा लिखा है, वो बोल रहा है कि इसको ओपन करिए, आपको दस हज़ार मिलेंगे, पाँच हज़ार मिलेंगे, तो आप उस पर क्लिक कर देते हैं। क्लिक करते हैं तो आप लोगों को कुछ अनसीन फोटो देखते हैं, तो अनसीन फोटो देखने के बाद आपको क्या होता है कि वो आपका रिकॉर्ड हो जाता है। रिकॉर्ड होने के बाद वो अगला आपसे ए, मतलब कि ब्लैकमेल करता है कि अगर आप हमें दस हज़ार या फिर बीस हज़ार रुपये अभी पेटीएम पे नहीं सेंड करेंगे तो ये हम पब्लिकली शेयर कर देंगे सभी तक और हम कंप्लेन भी कर देंगे, ठीक है, पुलिस में। तो आप क्या हो जाएंगे, एक तरीके से आप लोग साइबर मतलब कि उसमें आ जाएंगे, ठीक है, मतलब कि धोखाधड़ी में आ जाएंगे। और कई बार साइबर क्राइम का मतलब ये हो गया कि मान लीजिए कि ऑनलाइन आपका कोई, ठीक है, कोई सा ठगी कर ले, ठीक है, कोई आपको भेजे कि भैया आपका मोबाइल ले थोड़ी देर के लिए और आपको तुरंत, ठीक है, उसमें से आपका जो डेटा है वो चुरा ले, ठीक है, या फिर आपको कोई कोई लिंक सेंड कर दे और लिंक को बोले कि ओपन करे, जैसे आप ओपन करें जैसे आपका पैसा अकाउंट का गायब हो जाए। तो इस तरह की जो चीज़ें होती हैं वो साइबर क्राइम के अंतर्गत आती हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पर साइबर धमकी की बात हो रही है, तो साइबर धमकी का मतलब ये हो गया कि आपको ऑनलाइन कोई धमकी दे रहा है इंटरनेट के माध्यम से, ठीक है, तो वही होता है ऑनलाइन धमकी या साइबर धमकी, ठीक है।
तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर, ध्यान से सुन लीजिए कि काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है, कई बार आ चुका है। सा नंबर हो जाएगा सही उत्तर उनतालीस प्रतिशत, ठीक है, स्वीकारते हैं। अगला कि कौन सी नेटवर्किंग साइट किशोरों के भावनात्मक तनाव का कारण बनती है, ठीक है, यानी कि जिससे छात्र और जो किशोरावस्था के लड़के, खास करके जो भाई दस से, अरे आजकल बच्चे भी चलाते हैं, ठीक है, तो कुल मिला के सभी लोग कि भाव, ठीक है, जो भावना होती है उनसे खिलवाड़ किया जाता है, ठीक है, तो भावना को उनको तनाव का कारण बन जाते हैं। कौन सी चीज़ है बताइए? तो इनमें बहुत सारे ऑप्शन दिए गए, जो सही उत्तर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर, ठीक है, माई स्पेस। ओके, अगला प्रश्न है कि थ्रेट खतरों के एजेंट होते हैं, तो थ्रेट ठीक खतरों के एजेंट होते हैं मानव एजेंट और गैर मानव एजेंट, ठीक है, मतलब डायरेक्टली और इनडायरेक्टली, ठीक है, डायरेक्ट आपसे और किसी माध्यम से। ओके, अगला प्रश्न है कि वेब खतरों के बीच डॉट डॉट प्रवृत्ति होती है कौन सी? तो वेब खतरों के बीच अवर, ठीक है, ओवरलैप होने की प्रवृत्ति होती है। सही उत्तर हो जाएगा आ नंबर। अगला है कि कुछ अन्य सामाजिक नेटवर्किंग कौन सी है, ठीक है, जिनकी अतिरिक्त सुविधाएं प्रदान करती हैं या फिर करते हैं। कुछ अन्य सामाजिक नेटवर्किंग कौन सी हैं जो अतिरिक्त सुविधाएं प्रदान करती हैं? तो भैया समूह बनाने की क्षमता, वीडियो को स्ट्रीम या अपलोड करना, फोरम में परिचर्चा करना, ठीक है, ये सभी हैं, इसलिए सही उत्तर उपयुक्त में से सभी हो जाएगा। अगला प्रश्न कह रहा है कि आचार शास्त्र का संबंध मुख्यतः किससे है? तो आचार शास्त्र का जो संबंध है, ठीक है, मुख्यतः वो है किससे है? मुख्यतः वो है भैया मानदंडों से भी है और मूल्य से भी, इसलिए सही उत्तर सा हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि जॉन मेजर द्वारा सार्वजनिक जीवन में मानकों की समिति की पहली रिपोर्ट कब पेश की गई थी? तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ब, उन्नीस सौ अट्ठानबे में। अगला है कि अधिनियम की धारा कौन सी है जिसमें सामान्य रिश्वतखोरी अपराध शामिल है? तो अधिनियम की धारा, ठीक है, अधिनियम की धारा एक से पाँच में सामान्य रिश्वतखोरी, ठीक है, अपराध शामिल है, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि किस उद्योग को आर्थिक विकास की प्रक्रिया में एक प्रमुख उद्योग के रूप में देखा जाता है? तो ध्यान से सुन लीजिए, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा, बताइए कमेंट सेक्शन में अगर आपको मालूम है तो बेशक आप लोग उत्तर दिया करें, ठीक है। दवा, दवा का भी बिजनेस आप लोग देखते हैं किस तरह का उद्योग तरीके के, मतलब कि हर तरीके में भाई ब्लैकमेलिंग में हर चीज़ में दवा, बहुत ही लोग इससे करोड़पति बन गए, ठीक है। आप लोग को मालूम है कि किसी की जान से खिलवाड़ करके भी या फिर गलत दवाएं बनाकर या फिर कम फार्मूले की दवाई बनाकर इसको एक तरीके से उद्योग यानी कि व्यापार बना चुके हैं। सही उत्तर आ हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कि नए उत्पादकों के विक्रय संवर्धन हेतु किसको, किसको अधिक प्रभावकारी नीति, नीति अपनानी पड़ती है, ठीक है। तो जिसको सबसे ज़्यादा प्रभावकारी नीति अपनानी पड़ती है, ठीक है, उसका नाम है विपणन। सही उत्तर बा नंबर।
अगला कि कहाँ सार्वजनिक क्षेत्र में सुधार लाना एक प्रमुख मुद्दा बन गया है? तो सही उत्तर आप जानते हैं, भारत अपना देश है। इसमें भाई सार्वजनिक क्षेत्रों में यानी कि जहाँ पर बहुत ही कम लोग जागरूक हैं वहाँ पर, ठीक है, सुधार लाना एक प्रमुख मुद्दा बन गया, जिस जरूर जो जरूरी भी है, इसको लाना भी चाहिए भारत में। सही उत्तर आ। वे दवाएं जिनके निर्माण या वितरण के लिए पेटेंट की आवश्यकता नहीं होती वो क्या कहलाती हैं? ठीक है, तो सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर, बताइए कौन सा हो जाएगा? सही उत्तर हो जाएगा आ नंबर, महंगी दवाएं। ठीक है, अगला कि जिनकी बिक्री अनेक रासायनिक नामों से की जाती है, ठीक है, वो कौन सी दवाइयों के नाम से जानी जाती हैं? तो सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा? सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ, जेनेरिक दवाओं की। ठीक है, ए नंबर या फिर आ नंबर। अगला कि वर्तमान शिक्षा प्रणाली डॉट डॉट का उपयोग केवल स्वहित हेतु करने की शिक्षा देती है। तो सही उत्तर इसका हो जाएगा, ध्यान रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा। ठीक है, क्या हो जाएगा? संसाधन। ठीक है, वर्तमान शिक्षा प्रणाली संसाधन का उपयोग केवल स्वहित हेतु करने की शिक्षा देती है। श्लोक नंबर टू अपान फोर्टी एट में श्री कृष्ण किसका त्याग करने को सीख दे रहे हैं? ठीक है, जो आप लोग पढ़ेंगे, ठीक है, जिसको आप लोग बोलते हैं श्रीमद् भागवत कथा, ठीक है, और या फिर आप लोग बोलते हैं नहीं कि श्रीमद् भागवत में आपने ये श्लोक के बारे में बताया गया है जो श्री कृष्ण भगवान जी सीख देते हैं किस चीज़ को त्यागने की, ठीक है, तो उसका नाम है, ध्यान रखेंगे, सही उत्तर हो जाएगा आसक्ति का। ठीक है, आ नंबर सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न है कि गीता के अनुसार, ठीक है, गीता के अनुसार बुद्धि है, ठीक है, तो गीता के अनुसार बुद्धि जो है, ठीक है, वो है एक उपकरण। क्या है? एक उपकरण है। अगला के संगठन का अर्थ क्या है? तो संगठन का अर्थ होता है, ठीक है, एक सामान्य कार्य को एक समूह में करना, कार्य को छोटे-छोटे खंडों में बांटना, विभागों की रचना करना, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा उपयुक्त में से सभी। ये सभी होते हैं संगठन के अर्थ, इसलिए सही उत्तर दा हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न है कि शोध के अनुसार विकासशील देशों में औसतन जैविक प्रणाली परंपरागत कृषि द्वारा उत्पादित उपज कितने उत्पादन करती है? तो सही उत्तर हो जाएगा इसका बा नंबर, अस्सी प्रतिशत। ठीक है, अगला है कि दूषित भोजन के परिणाम स्वरूप कौन सी बीमारी हो जाती है? सही उत्तर हो जाएगा इसका द नंबर, क्योंकि आप सभी को मालूम है कि भाई आप दूषित भोजन करेंगे पेट में समस्या, पाचन संबंधी, ठीक है, विषाक्तता संबंधी, तो ये सारी समस्या आएंगी, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा द नंबर. सार्वजनिक उद्यम में लगभग कितने उद्यम हैं? तो सही उत्तर इसका हो जाएगा बा नंबर, ठीक है, तेरह सौ। ओके, आगे जितने भी प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है, यहाँ तक तो मैंने देखिए, यहाँ तक क्वेश्चन के उत्तर उसके सामने नहीं थे, और नहीं थे तो मैंने उसका उत्तर आपको बताया और समझाया भी। अब आगे जितने भी क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे उन सभी के सामने उसका उत्तर लिखा है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि विश्व को सबसे अधिक जेनेरिक दवाएं उपलब्ध करने वाला देश कौन सा है विश्व, तो वो है, ध्यान रखेंगे, भारत। ठीक है, भारत में डॉट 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 उद्यम का क्षेत्र बहुत बड़ा है।
सार्वजनिक का, ठीक है। तो इस तरह आपको उसके सामने उसका उत्तर मिलेगा जो भी क्वेश्चन है, तो आप लोग इस प्रकार अपनी तैयारी कर लीजिएगा, ठीक है। इसी तरह एक क्वेश्चन नहीं, इसमें इसमें मैंने आपको बताया है कि करीब करीब आपको 600 क्वेश्चन मिलेंगे। भारत में आर्थिक उदारीकरण की शुरुआत कब हुई थी? तो सही उत्तर हो जाएगा उन्नीस सौ इक्यानबे में हुई थी। सारे क्वेश्चन टॉप लेवल के मोस्ट इंपॉर्टेंट है एग्जाम के नज़रिए से। मैं ये गारंटी नहीं लूँगा कि यही सारे प्रश्न आएंगे, लेकिन ऐसे ही प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे। ये सारे क्वेश्चन परीक्षा के नज़रिए से बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि ऑब्जेक्टिव में कुछ गारंटी नहीं ली जा सकती, सब्जेक्टिव में तो गारंटी ले लेते हैं, ठीक है हम। और आप 600 क्वेश्चन देख लीजिएगा, काफ़ी आपको हेल्प तो मिली जाएगी। और जो मैं आपको बात बताया था एक ट्रिक की और टिप्स की, वो मैं आपको बता दे रहा हूँ, ध्यान से सुन लीजिएगा, ठीक है। वो टिप्स और ट्रिक्स आपको कैसे फॉलो करना है। सबसे पहले जैसे अभी आपको पेपर मिलेगा तो सभी प्रश्नों का उत्तर पढ़ लीजिएगा। जिस भी प्रश्न का उत्तर मालूम है आपको कन्फर्म कि यही होगा, उसका तुरंत उत्तर दे दीजिएगा। उत्तर देने का मतलब चार ऑप्शन दिए गए हैं, ठीक है। तो जिस भी प्रश्न का उत्तर आपको मालूम, जैसे चार ऑप्शन है तो उसमें आपको सही उत्तर मालूम है तो उस पर आप लोग वहाँ पर गोला बना दीजिएगा, ठीक है। जो ओ एम आर सीट मिलेगी, ठीक है, उस पर ओके, जो भी सही रहेगा। उसके बाद जिस भी प्रश्न का उत्तर मान लीजिए आपको मालूम है, उसका गोला बना दिया। अब भाई कुछ क्वेश्चन ऐसे भी मिलेंगे जिसका उत्तर आपको नहीं मालूम है, तो जैसे कि ये प्रश्न दिया गया है, ये कौन सा प्रश्न दिया गया है कि भैया प्रदूषण के नगरीय स्रोत हैं, ठीक है। तो यहाँ पर कई सारे ऑप्शन दिए गए हैं, ठीक है। तो आपको कौन सा ऑप्शन सेलेक्ट करना है, द नंबर. जैसे कि इस प्रश्न का उत्तर आपको नहीं मालूम है तो सिंपल सा आपको कुछ भी नहीं करना है, कोई भी प्रश्न का उत्तर नहीं सेलेक्ट करना, सिर्फ लास्ट वाला जो आपको दिखेगा द या फिर A B C D, D number दिखेगा या फिर द नंबर, यानी कुल मिला के आपको उपरोक्त में से सभी या फिर इनमें से सभी, यही वाला लास्ट वाला ऑप्शन सिलेक्ट करना है, क्योंकि सबसे ज़्यादा इसी प्रकार के आपको प्रश्न देखने को मिलेंगे जिसमें उपरोक्त में से सभी या फिर इनमें से सभी होगा, ठीक है। तो जिस भी प्रश्न का उत्तर नहीं मालूम होगा इसी को सिलेक्ट करेंगे आप लोग, ठीक है। ये बहुत ही हंड्रेड परसेंट वर्किंग ट्रिक है, मैं सभी को बताता हूँ, हर वीडियो में बताता हूँ, ताकि वो लोग पढ़ाई जो लोग नहीं कर पाए हैं, ठीक है, जिन्होंने पहले से की अच्छी बात, जिन्होंने अभी कम समय में एक ही दो दिन हुए तैयारी करते हुए या पहली वीडियो देख रहे हैं, तो उनके लिए बहुत ही शॉर्टकट ट्रिक है, इसको अपना के वो पास हो सकते हैं। ये नहीं कहूँगा कि टॉप कर सकते हैं, लेकिन पास हो सकते हैं, ठीक है। और दूसरी आपको अपनाना ये है कि सभी प्रश्नों का उत्तर देकर आना है, कोई माइनस मार्किंग है नहीं, तो कोई भी क्वेश्चन को छोड़कर मत आइएगा। ये वाली हंड्रेड परसेंट वर्किंग ट्रिक है, जिसका प्रश्न का उत्तर मालूम वो करिए, जिसका नहीं मालूम वो उपरोक्त में से सभी सिलेक्ट कर दीजिएगा। इसी तरह इस वीडियो में आपको 600 क्वेश्चन मिलेंगे, लेकिन ये क्वेश्चन उन्हीं छात्रों को मिलेंगे जो छात्र यहाँ तक वीडियो देखे हैं, ठीक है। अब वो कौन से छात्र यहाँ तक वीडियो देखे हैं, मैं आपको बता रहा हूँ कि जो छात्र हमें भेजेंगे अपनी यूनिवर्सिटी का नाम कि सर हम इस यूनिवर्सिटी से हैं और हमें 600 क्वेश्चन आंसर की पीडीएफ दे दीजिए, उन्हीं को ये पीडीएफ मिलेगी 600 क्वेश्चन आंसर वाली, ठीक है। और बाकी आप लोग देख लीजिएगा, Telegram व्हाट्सएप पे मिल जाएगा, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। जय हिंद।